Hello everyone, good morning and welcome back to my new blog. तो ये वीडियो है थर्सडे मॉर्निंग की और सुबह सुबह मेरे को ना पूजा करनी थी तो मैं सुबह ही नहा ली थी और उसके बाद थोड़े बहुत जो काम बच रहे थे ना वो मेरे को करने थे। जैसे कि ना काफ़ी दिनों से मैं सोच रही थी कि ये जो पर्दे हैं ना मुझे जैसे ऐसा होता है ना कि काफ़ी दिनों से हम एक ही चीज़ देख रहे हैं तो वो देख देख के हम बोर से हो जाते हैं। तो फिर मैंने सोचा कि क्यों ना इन पर्दों में ना थोड़ा बहुत चेंज लाया जाए। तो मैं एक दो दिन पहले गई थी मार्केट, तो या वहाँ से मैं क्रीम कलर के ना नेट वाले पर्दे लेके आई हूँ और ये ना इसके साथ मतलब अच्छे लगते हैं। जैसे साइड में मैंने ये जो मेरे स्काई ब्लू वाले पर्दे हैं ना ये रहने दिए थे और बीच में एक पर्दा जो है ना मैंने ये नेट वाला लगा दिया था, तो इससे काफ़ी अच्छे लग रहे थे दिखने में भी और थोड़ा सा चेंज हो गया था ना। तो ये होता है कि घर में या तो जैसे फर्नीचर का कोई सामान हो, जैसे बेड हो या टेबल चेयर सोफ़ा वगैरह जो भी हो ना, उसको एक जगह से जैसे दूसरी जगह पे अगर हम शिफ्ट करते हैं ना तो कुछ दिनों के लिए काफ़ी अच्छा लगता है वो। तो मैं तो जब एक चीज़ को देख देख के बोर सी हो जाती हूँ ना तो थोड़ा बहुत अदला बदली मैं करती रहती हूँ जिससे कि दिखने में वो अच्छा लगे। क्योंकि ऐसे तो होता नहीं है कि ना कि आए दिन या हर साल हर महीने हम नई चीज़ लाते रहेंगे। एक बेड को देख के बोर हो गए, अब चलो दूसरा बेड लेके आते हैं, इसको निकालते हैं, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो बस उन्हीं चीज़ों को थोड़ा यहाँ से वहाँ रूम में जैसे एक साइड को रखा है तो उसको दूसरी साइड को थोड़ा रख दो या आगे पीछे कर दो, तो उससे भी ना रूम काफ़ी अच्छा लगने लग जाता है। और तो जैसे कि ना काफ़ी दिनों के बाद मैं वीडियो बना रही हूँ, आपको पता ही है। और इससे पहले मेरी काफ़ी ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी। जैसे कि ये बरसातों के एक तो जो ये बरसात का जो मौसम है ना, इसमें ये रहता है बस हल्का सा कुछ हो जाता है तो काफ़ी तबीयत ख़राब हो जाती है। जैसे फ़ीवर या कोल्ड वगैरह ही हो गया ना तो उससे ही हालत ख़राब हो जाती है। और आजकल मैं ना जल्दी ही बीमार पड़ जाती हूँ, तो फिर उसी कारण ना मेरा काम करने का बिल्कुल मन नहीं था। तो तीन चार दिन तक तो मैंने बिल्कुल भी काम नहीं किया था। जैसे डेली रूटीन का हमारा छोटा मोटा जो काम रहता है झाड़ू पोछे का ना, और वो पहले तो मैं रेगुलर कर रही थी, लेकिन जब दो तीन दिन से मेरी ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई तो दो दिन से तो बिल्कुल भी मैंने पोछा वगैरह नहीं लगाया था। हाँ, झाड़ू का ये है कि झाड़ू तो फिर सुबह सुबह लगाना ही पड़ता है, तो वो तो जैसे तबीयत ख़राब भी हो ना फिर भी लगाना ही पड़ता है। तो बस झाड़ू वगैरह मैं लगा दे रही थी, पोछा वगैरह मैंने नहीं लगाया था। तो आज फिर मैंने उठ के सोच लिया था, क्योंकि जैसे ही मेरी तबीयत हल्की सी ठीक होती है ना, मुझे लगता है कि नहीं मैं कर पाऊँगी ये सब काम, तो फिर मेरे से एक मिनट भी नहीं बैठा जाता। और उसके बाद फिर सारा ही काम मैंने उठ के किए और सोच लिया था मैंने कि मैं ग्यारह बजे तक पूरी फ्री हो जाऊंगी सारे घर के काम करके। और ठीक ग्यारह सवा ग्यारह बजे मैं फ्री भी हो गई थी। और सारे काम करने के बाद, पूजा वगैरह करने के बाद फिर मैंने खाया था खाना।
और इतने दिनों के बाद साफ़ सफाई करी ना, आज घर में बैठने का मन कर रहा था कि हाँ ये घर है जो इसको मैं साफ़ सुथरा रखती हूँ। नहीं तो बस दो दिन मैंने छोड़े थे, आ, मतलब पूरी तरह जो मैंने साफ़ सफाई नहीं की थी, पोछा वगैरह नहीं लगाया था, डस्टिंग वगैरह नहीं की थी, वो दो दिन छोड़े थे। और उससे पहले तो मैं थोड़ा बहुत कर भी देती थी तो फिर भी सही लगता था, लेकिन दो दिन में ही घर की इतनी बुरी हालत हो गई थी कि उठ के सारा घर साफ़ किया, उसके बाद मन किया कि अब मैं खाना खाऊं। तो देखिए अभी खाना वगैरह खाने के बाद ना फिर मैं लग गई हूँ लंच की तैयारी करने, क्योंकि आरू के आने का भी टाइम हो रहा था। तो आज सुबह ही वो बोल के गए थे कि हमको खाना है पास्ता, तो पास्ता ही मैं यहाँ पे बना रही हूँ। तो फिर सोचा कि क्यों ना आरू के आने से पहले पहले ही मैं जो भी लंच वगैरह है ना वो रेडी कर दूँ, क्योंकि आते के साथ उसको चेंज वगैरह करवाओ, फिर आते के साथ ही वो दूध वगैरह मांगने लग जाता है। तो आते के साथ ना कुछ खाने के लिए मैंने बनाया हुआ है ना, तो फिर दूध मैं उसको खाना खाने के बाद ही देती हूँ। तो इसलिए फिर मैं लग गई थी फटाफट बनाने की, चलो उसके आने से पहले बना देती हूँ। पास्ते को मैंने बॉईल कर लिया और फिर लगा दिया था तड़का। मेरे को वेजिटेबल डालने के लिए मना कर देते हैं बच्चे, इसलिए मैं सब्जियाँ वगैरह नहीं डाल रही हूँ इसमें। अगर खाली मेरे को ही खाना हो ना फिर तो मैं डाल भी देती हूँ। तो बस मैंने प्याज और टमाटर का ही तड़का इसमें लगाया है, साथ में डाल दिया था मैगी मसाला, थोड़ा बहुत डाला था शेजवान सॉस और जो टमाटो सॉस होता है ना वो। और देखिए पास्ता भी बन के हो गया है रेडी। और अब मैं आपसे मिल रही हूँ चार बजे के बाद ही। मयंक को भेज दिया मैंने ट्यूशन और आरू की ट्यूशन हटवा दी है मैंने। तो आरू को तो मैं ही पढ़ा रही हूँ आजकल। तो फिर शाम का टाइम है जैसे चार बजे का, तो इस टाइम ना मेरी आदत है पहले शाम का जैसे झाड़ू वगैरह मैं लगा लेती हूँ। तो बस पहले झाड़ू वगैरह लगाने में लग गई थी और इसके बाद ही आरू को पढ़ने बिठाऊँगी मैं। और आजकल जैसे कि मैं ही पढ़ा रही हूँ तो काफ़ी अभी तो ये है ना कि अभी छोटा है तो उसको एक एक चीज़ सिखानी पड़ती है, तो फिर इससे ना काफ़ी दिक्कत आती है, सिर भी ऐसे दुखने लग जाता है कई बार तो। तो उसको पढ़ाने में अभी चार बजे मैं झाड़ू वगैरह लगा के बस बैठ जाती हूँ और साढ़े छः बजे तक, ठीक साढ़े छः बजे तक मैं इसको पढ़ाती हूँ। उसके बाद फिर वही रहता है कि अपना डिनर वगैरह की तैयारी करो और डिनर वगैरह करने के बाद फिर भी थोड़ा बहुत टाइम होता है ना, तो फिर मैं थोड़ी देर इसको लेके बैठ जाती हूँ। तो देखिए झाड़ू वगैरह जो भी था वो लग गया है। बस अब मैं इसको बोलने लगी हूँ कि अपना बैग वगैरह लेके बैठ। और जो भी मैंने एक दिन पहले कपड़े धोए थे ना, तो एक दिन पहले रात को काफ़ी ज़्यादा बारिश जो है ना वो हुई थी, तो इन कपड़ों को मैंने बालकनी में सुखा दिया था। फिर दो दिन तक तो ऐसे पड़े रहे, सूखते ही रहे, कभी फ़ैन के नीचे तो कभी बाहर बालकनी में। अब थोड़े बहुत सूखे हैं तो फिर सोचा कि चलो इनको भी समेट के रख देती हूँ। फोल्ड करने का टाइम तो अभी नहीं है क्योंकि अभी मैं इसको पढ़ाऊँगी तो फिर ये सारा फोल्ड करने का काम जो है ना ये मैं बाद में ही करूँगी। तो अभी भी मैं कुछ कपड़े जो है ना वो देख रही हूँ कि कहीं गिल्ले तो नहीं है, क्योंकि ऐसा लग रहा था कि कुछ एक कपड़े जो है ना बीच में गिल्ले हैं, तो बस इनको मैं बालकनी में फैला दूँगी। और अब देखिए लगी हूँ इसको पढ़ाने में।
अब दो से ढाई घंटे तक तो बिल्कुल भी नहीं हिलना है यहाँ से, दो से ढाई घंटे तक बिल्कुल मतलब यहीं पर ही बैठे रहना है, पढ़ाना है इसको, क्योंकि इसको पढ़ाना, इसका ध्यान कभी पतंग पे जा रहा है, बाहर पतंग उड़ रही है, ये वो सो, तो फिर से इसका ध्यान एक जगह लगाने में ना बड़ी मुश्किल होती है। और अब टाइम हो रहा है छः बज रहे हैं पूरे शाम के, और साथ साथ आरू को पढ़ा भी रही थी। साथ साथ जो मैंने मलाई रखी थी ना, ये भी मेरे मतलब तबीयत ख़राब होने के बाद चार पाँच दिन तक ऐसी ही रही फ्रिज में रखी हुई। तो बस आज मैं ठीक क्या हो गई हूँ, सोच रही हूँ कि घर के जो भी काम है ना मेरे पड़े हुए पहले के, वो सारे निपटा ही लूँ। और बिल्कुल ही अच्छा भी नहीं लग रहा था कि ये भी काम पड़ा है, ये भी काम पड़ा है, तो बस धीरे धीरे कोशिश कर रही हूँ कि आज ही सारे काम ख़त्म कर लूँ। तो देखिए मैंने फिर मक्खन वगैरह जो भी निकालना था ना वो भी निकाले आरू को पढ़ाते पढ़ाते ही। और इस टाइम तो ये रहता है ना कि बस एक काम से हटो और दूसरे काम पे लग जाओ। शाम के टाइम और सुबह सुबह बिल्कुल भी टाइम नहीं रहता है बैठने के लिए भी। और यही बीच का टाइम जो होता है ना दोपहर का, सुबह मतलब काम करने के बाद ग्यारह साढ़े ग्यारह के बाद जो डेढ़ बजे तक का मेरा टाइम होता है ना, वही रेस्ट करने का रहता है। और उसके बाद तो बिल्कुल भी रेस्ट करने का टाइम नहीं रहता है। फिर बच्चे आ जाते हैं, बच्चों को खाना वगैरह दो, उनकी ट्यूशन की तैयारी करो, फिर आरू को पढ़ने बिठाओ, बस ऐसे ऐसे ही सारा जो टाइम है ना वो निकल जाता है, पता ही नहीं चलता है। और देखिए जब मक्खन मैंने निकाल कर डाला ना, कढ़ाई मतलब थोड़ा सा ही खाली रह रही है, पूरी भर चुकी है, लेकिन जब ये पक के निकलेगा ना तो बिल्कुल आधी से भी कम हो जाएगी। और आज इतने दिनों के बाद काम करके ना मतलब सुबह से मैं काम करने के लिए लगी हुई हूँ, तो टांगों में इतनी दर्द हो रही है। एक दिन पहले भी टांगों में मेरी इतनी दर्द हो रही थी, घुटनों में, टांगों में, तो जो भी जॉइंट पेन मेरे को होता है ना वो इतना ज़्यादा हो रहा था कि आज तो ऐसा लग रहा था कि पता नहीं रात को सोया भी जाएगा कि नहीं, इतनी दर्द हो रही थी मेरे पैरों में। लेकिन ये है कि जैसे जैसे काम करती रही करती रही ना, फिर जैसे मैंने रात के टाइम जैसे खाना वगैरह खाया ना तो एकदम से ही पैरों की दर्द सब ठीक हो गई थी। आ, मतलब ये था ना कि जैसे रूटीन टूट जाता है ना, फिर एक दो दिन का जो बीच में रेस्ट मिल जाता है ना, और फिर से फिर दोबारा उसी रूटीन में आना होता है, हमने काम करना होता है लगातार, तो फिर थोड़ी बहुत दिक्कत तो आती है एक दो दिन के लिए। लेकिन ये था कि अभी दो चार दिन तो मेरे को भी दिक्कत आएगी वैसे, क्योंकि इससे पहले मैं सुबह उठने में भी थोड़ा लेट हो जा रही थी और काम का तो मतलब ही नहीं है कि काम भी करना है, इतनी हालत ख़राब थी। और ऐसे में ना जब मैं मेरा मन ना करे ना काम करने का, या हल्की सी भी मेरे को तकलीफ़ होना कि ऐसा लगे कि नहीं मुझसे नहीं किया जाएगा, फिर मैं पूरी तरह से उस काम को छोड़ देती हूँ, क्योंकि ना तो काम करने में मन लगता है और ना फिर वो काम अच्छे से होता है। इसलिए तो देखिए अभी मैंने बना ली है राजमा भी और राजमा का ना पता नहीं आज अच्छे से बॉईल नहीं हुए थे ये तो फिर मैंने तड़का लगा के दोबारा वो जो तड़का है ना उसको मैंने डाल दिया कुकर में ही और बस अभी सिम गैस में मैं पका लूँगी तो ये अच्छे से बन जाएंगे। और इस टाइम का खाना भी ना मैं शाम को साढ़े सात बजे तक बना लेती हूँ। उसके बाद फिर गर्मी भी ज़्यादा हो जाती है और मन भी नहीं करता है। साथ में देखिए घी जो है ना वो मैंने रखा था, वो भी बन गया है। और मैंने बोला था ना काफ़ी कम हो जाएगा, लेकिन इतना ज़्यादा भी कम नहीं हुआ था, काफ़ी सारा हो गया था क्योंकि ये पंद्रह बीस दिन का था ना इसलिए। और इसके बाद फिर देखिए मैंने कर ली है पूजा, फटाफट मैंने दाल वगैरह को तड़का लगाया, चावलों को मैंने भिगो दिया, फिर मैंने पूजा कर ली है। और इसके बाद के मेरे काम थे, जो कपड़े मैंने उठा के रखे थे ना, जो सूखे हुए कपड़े थे उनको मैंने उठा के रखा था, वो इतने ज़्यादा हो गए थे कि ढेरों कपड़े थे वो, कंबल और बेडशीट वगैरह कपड़े जो थे वो अलग, तो फिर उन सबको मेरे को फ़ोल्ड करके रखना था। तो बस इसके बाद मैं वही काम अपना करने वाली थी, कपड़ों वगैरह को फ़ोल्ड करने का। और ये काफ़ी ज़्यादा खलारा जो है ना कपड़ों का पड़ा हुआ था, दो दिन से धो के रखे थे तो कुछ सूखने में हो जाता है कि सूखते नहीं हैं आजकल बरसातों के दिनों में। तो फिर जब सूखे ना ही तो अंदर मतलब पूरे घर में फैला रखे थे मैंने, जैसे चेयर वगैरह पे डाल देती हूँ तो पूरे घर में कपड़े ही कपड़े दिख रहे थे। तो फिर सोचा कि चलो फटाफट ये जो काम है ना मेरा पूजा वगैरह करने का, इसके बाद मैं कपड़े वगैरह ही उठाऊँगी। और ये देखिए कितने सारे कपड़े हैं, अभी तो ये आते हैं, कुछ एक जो है वो बालकनी में सूख रहे हैं, उनको सूखने के बाद मैं लेके आऊँगी। और ब्लैंकेट वगैरह जो है ना वो बाहर वाले बेड में पड़े हैं। अभी तो फ़िलहाल मेरे से जितने फोल्ड होंगे ना यहाँ पे उतने मैंने मतलब थोड़े थोड़े करके रख रही हूँ। इनको फोल्ड करके पहले अलमीरा में सेट कर लूँगी और फिर दूसरे कपड़े लेके आऊँगी, उनको करूँगी। काफ़ी सारे कपड़े जो थे, ये कपड़े हैं मेरे पाँच से छः दिन के, जबकि मैं बीमार थी ना तो फिर मैंने नहीं धोए थे, इस कारण ये इतने सारे कपड़े जो है ना वो कट। और ये मैंने एक दो दिन पहले ही धो लिए थे, क्योंकि कपड़ों का तो ये रहता है कि मशीन में ही धोने होते हैं ना, तो इनको थोड़ा थोड़ा करके मैं धोने लग गई थी, क्योंकि मेरे को पता था जब मैंने घर के काम करने लगने हैं ना तो फिर सारे काम इकट्ठे हो जाएंगे और कपड़ों का भी और ये सब कुछ इकट्ठा हो गया ना तो फिर से दोबारा ठीक होते के साथ ही मैं बीमार हो जाऊँगी, एक तब से काम पे लग जाऊँगी।
हो गए थे।
तो इसलिए थोड़े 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 करके ना मैं दो दिन पहले से इनको धोने लग गई थी। तो इसी के साथ ना हो गए हैं सारे काम भी। और इसके बाद मैं आपसे मिल रही हूँ खाना वगैरह खाने के बाद ही, डिनर का जो भी काम था वो हो चुका है। और इसी के साथ मैं अपनी इस वाली वीडियो का एंड करती हूँ। गाइस वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल में पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो चलिए मैं आपसे मिलती हूँ मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.